Hello guys, इसमें Sourav Manna, welcome back to my channel. आज का इस वीडियो में आपको एक नया job recruitment के बारे में आपको बताने वाला हूँ। उस जॉब का नाम है, कंपनी का नाम है Western Refrigeration Pvt Ltd, जो कि वापी गुजरात में है। ये है आपके जीईटी पोस्ट के लिए, जो लोग बीटेक कंप्लीट कर चुके हैं मैकेनिकल से और आप लोग जॉब के लिए वेट कर रहे हैं, तो ये Western Refrigeration Pvt Ltd द्वारा एक जीईटी पोस्ट के लिए इन्होंने नोटिफिकेशन जारी किया गया, ठीक है। तो आज का इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि ये कंपनी किस चीज़ का कंपनी है, लोकेशन क्या होगा, कौन-कौन इसमें अप्लाई कर सकता है, सैलरी कितना मिलेगा, ठीक है ना, और कैसे आपको अप्लाई करना है, ठीक है। सो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और ये वीडियो को अगर अच्छे लगे वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा अपने फैमिली ग्रुप में, अपने अपने दोस्त के ग्रुप में, ताकि बाकी जितने भी दोस्त हैं आपके जो लोग अभी जॉब नहीं कर रहे, जिनको जॉब नहीं मिला हो, ताकि और इनको और उनको ये वीडियो के माध्यम से उनको ज़रूर हेल्प मिल सके, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। Western Refrigeration Pvt Ltd एक ऐसा कंपनी है जहाँ पे बहुत एक बहुत ही बड़ा कंपनी है जहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग होता है कमर्शियल रेफ्रिजरेशन इक्विपमेंट, ठीक है। तो यहाँ पे आपको पोजीशन मिल रहा है ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग पोस्ट के लिए, ठीक है, जो कि जीरो से एक साल का एक्सपीरियंस वाले बंदे इसमें अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। लोकेशन के बारे में बात की जाए जो कि वापी गुजरात में आपको मिलने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको बता दूँ फुल टाइम परमानेंट रहेगा, ठीक है। स्टाइपेंड आपको बीस हज़ार पर मंथ के हिसाब से आपको सैलरी मिलने वाला मंथली, और ट्रेनिंग पीरियड जो आपका एक साल का रहेगा। उसके बाद अगर आपका परफॉर्मेंस अगर सब कुछ सही रहा तो आपको परमानेंट भी कर सकता है, लेकिन आपका एक साल का एक ट्रेनिंग पीरियड होगा जो कि मंथली आपको बीस हज़ार पर मंथ आपको मिलेगा, ठीक है। उसके बाद अगर आपका कोई अगर आपका काम कंपनी वाला को सही लगे तो आपको परमानेंट कर सकता है, ठीक है। और ये ज्वाइनिंग प्रोसेस है जो कि आपका तुरंत ही ज्वाइनिंग इमीडिएटली करवा दिया जाएगा, ठीक है। और qualifications के बारे में बात की जाए, candidate who have scored first class in SSC या तो डिप्लोमा जिन्होंने एसएससी कंप्लीट मतलब जिन्होंने टेंथ कंप्लीट कर चुका है, जिनका फर्स्ट क्लास अगर स्कोर रहा, या और जिन्होंने अपना ट्वेल्थ या तो डिप्लोमा कर चुका है और उनका अगर फर्स्ट क्लास स्कोर रहा और बीटेक भी रहा तो वो लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। मतलब समझिए जो टेंथ कर चुका है, टेंथ के बाद ट्वेल्थ और बीटेक, ठीक है, या तो बहुत ऐसे स्टूडेंट्स जो लोग टेंथ के बाद डिप्लोमा करते हैं, डिप्लोमा के बाद बीटेक करते हैं, ठीक है। और आपका जो परसेंटेज परसेंटेज जो होना चाहिए वो आपका फर्स्ट क्लास होना चाहिए, ठीक है। तो वो लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। कौन कौन मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल वाले स्टूडेंट इसमें अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो इसमें आपको अप्लाई कैसे करना होगा, मैं आपको एक ईमेल आईडी में दे दूंगा, कंपनी का जो ऑफिशियल ईमेल आईडी है वह मैं आपको इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूंगा। वहाँ से जाकर आप अपना ईमेल आईडी को कॉपी पेस्ट करके आप आपको अपना CV अपलोड कर देना होगा, ठीक है। तो अगर आपका CV अगर सिलेक्शन हो जाता है तो उसके अकॉर्डिंग आपको कांटेक्ट किया जाएगा कॉल के माध्यम से या तो ईमेल के माध्यम से रिगार्डिंग रिटन टेस्ट और पर्सनल इंटरव्यू के माध्यम से। अब इंटरव्यू जो है वो ऑफलाइन ऑनलाइन कुछ भी हो सकता है, ठीक है। वो आपको कांटेक्ट जब आप जब आपसे जो एचआर है कंपनी के, जब आपसे कांटेक्ट करेंगे वो आपको बता देंगे, ठीक है। तो सबसे पहले आपको जो ईमेल आईडी मैं आपको प्रोवाइड करूँगा वो ईमेल आईडी आपको इस कंपनी का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आपको ईमेल आईडी को कॉपी कर लेना होगा। और ये जो ईमेल आईडी वो वैलिड ईमेल आईडी है। आप अगर आप वेबसाइट में भी जाएंगे, ऑफिशियल वेबसाइट में भी जाएंगे करियर सेक्शन में, तो वहाँ पे आपको यही ईमेल आईडी आपको दिखने को मिलेगा, ठीक है। तो आप ईमेल आईडी को कॉपी करके आप अपना बायोडाटा सेंड कर दीजिए उनको। करने के बाद अगर आप कंपनी के एचआर को अगर आपका बायोडाटा सही लगता है तो उसके अकॉर्डिंग आपसे कांटेक्ट करेंगे थ्रू कॉल के माध्यम से या तो मेल के माध्यम से, और आपको बताएंगे कि आपको कैसे एग्ज़ाम देना है, फिर आपका इंटरव्यू वगैरह कैसा होगा, ठीक है। तो उम्मीद करता है आपका सारा डाउट क्लियर हो चुका है। तो जाइए जल्द से जल्द अप्लाई कर दीजिए, क्योंकि ये आज ही अपडेट आया तो इट माइट बी कल तक इसका डेट ख़त्म हो सकता है, क्योंकि ये सब जितने भी कंपनीज है जो लोग अपना वैकेंसीज निकालते हैं ज़्यादा दिन के लिए ये लोग वैकेंसीज रखते नहीं है, एटलीस्ट दो या तीन दिन तक रखते हैं, उसके बाद ये जो वैकेंसी फिर बंद कर देती है, ठीक है। तो इसलिए आप लोग जल्द से जल्द जितना जल्दी हो सके आप लोग इसमें अप्लाई ज़रूर कीजिए। उसके बाद फिर भगवान भरोसे अगर आपका ईमेल, अगर आपका जो बायोडाटा अगर उन लोगों को अच्छा लगा तो आपका इंटरव्यू और एग्ज़ाम के लिए बुलाया जा सकता है, या तो ऑनलाइन भी हो सकता है या तो ऑफलाइन हो सकता है, ठीक है। वो कंपनी का एचआर उन पे डिपेंड करता है, वो आपको बता देंगे, ओके। तो उम्मीद करता है आपका सारा डाउट क्लियर हो चुका है। तो वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। वीडियो को अच्छा लगा वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलता है अगले वीडियो पर अगले कंटेंट के साथ। Thank you.